हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Hamari Bagiya। दोस्तों, Hamari Bagiya में आज मैं जिस फूल को लेकर के आपके सामने आया हूं वो है गुड़हल। और दोस्तों, ये जो गुड़हल है ये ऑस्ट्रेलियन वैरायटी के गुड़हल है जो कि काफ़ी बड़े-बड़े आते हैं और डबल शेड में होते हैं। दोस्तों, ये जो गुड़हल है कई कलर में आते हैं, लेकिन हर एक कलर में जो है आपको डबल शेड इस तरह से मिलेगा, अंदर कुछ और होगा, बाहर के साइड में कुछ और होगा और फूल काफ़ी बड़े-बड़े होंगे। दोनों को अगर आप गौर से देखेंगे तो दोनों के पैटर्न में भी काफ़ी अलग ये नज़र आ रहा होगा। और ये पौधा जो है ज़्यादा इसकी उम्र नहीं हुई है, केवल चार से पाँच महीने पहले ये पौधा मेरे पास आया था और उस समय भी काफ़ी फूल इसमें खिले थे जब ये आया था उसके जस्ट बाद। और ये पौधा जो है मेरे पास कोलकाता से आया था, जिस नर्सरी से ये मुझे भेजा गया था उसका मैं आपको एड्रेस और साथ ही साथ वहाँ का फ़ोन नंबर भी दे दूँगा, अगर आप चाहें तो इन पौधों को मंगा सकते हैं। ऐसे तो जो ये गुड़हल के पौधे होते हैं इसमें मोस्टली सर्दियों में ही ज़्यादा फूल आते हैं, जबकि नॉर्मल जो हमारी पुणे वैरायटी होती है या जो अधिकतर लोग घर में लगाते हैं देसी वैरायटी, उसमें गर्मियों के शुरुआत से फूल आने लगते हैं। लेकिन इसमें जो है आपके सर्दियों में ज़्यादा फूल मिलते हैं और गर्मियों में फ्लावरिंग की जो संख्या थोड़ी कम हो जाती है, हालांकि फूल ज़रूर आते रहते हैं। इस समय मार्च का महीना चल रहा है और मार्च के महीने में देखिए कितने बड़े-बड़े फूल इसमें आ रहे हैं। अगर इस फूल के साइज़ की बात करूं तो इससे भी ज़्यादा साइज़ जो है बड़ा होता था जब ये सर्दियों में खिल रहा था, लेकिन इस समय भी आप देखेंगे तो मेरा ये हाथ देखेंगे तो एक साइड में देखिए ये पूरा हाथ जो है मेरा आ गया है। और इसका जो पॉट है यहाँ पर मात्र पाँच इंच का पॉट होगा और इसके फूल का जो साइज़ है वो लगभग आठ इंच का होगा। तो इस छोटे से पॉट में ही इतने बड़े-बड़े फूल आ रहे हैं। दोस्तों, ये जो फूल है आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ से ये पौधा जो है ग्राफ्टेड है, यानी कि नीचे हमारा नॉर्मल पौधा है और ऊपर इस तरह से ऑस्ट्रेलियन वैरायटी की ग्राफ्टिंग की गई है। अगर मैं इसको दिखाऊं तो यहाँ पर भी इसी तरीके से ये ग्राफ्टिंग एरिया है। तो ये जो पौधे हैं मुझे Joy Ma Tara Nursary ने भेजे थे और ये पांचों के पांचों जो है ऑस्ट्रेलियन वैरायटी के पौधे हैं। और इसमें देख पा रहे होंगे कि इसमें भी जो है कली आई हुई है, कल ये खिल जाएगा। और इसके अलावा मैं अगर इधर दिखाऊं तो इसमें भी देखिए कली यहाँ बन रही है, नीचे से कई सारे ब्रांचेज आ गए हैं। और शुरू में जब ये पौधा आया था मेरे पास ऑनलाइन तो इसके जो पैकिंग की ओपनिंग थी तो उसका भी मैंने वीडियो डाला था इसी चैनल पर। और अब देखिए इसमें कितने फूल और कलियाँ जो है आना शुरू हो गया है। उस समय जो है एक दो फूल शुरू में खिले, फिर सर्दियाँ जैसे ही आई तब लगातार बीच बीच में फूल आते गए। और अब देखिए इसमें जो है नए पत्ते भी आना शुरू हो गए हैं और नई नई जो कलियां हैं वो भी कई सारे बन रहे हैं। ये जो पौधा मेरे पास आया था ये पैकिंग में ही जिस समय आया था तो ग्राफ्टिंग का हिस्सा टूट गया था, लेकिन थोड़ा सा बचा हुआ था हिस्सा, तो वहाँ से किनारे से एक ब्रांच निकला था छोटा सा और वो अब काफ़ी बड़ा हो गया है। तो इस तरीके से ये जो फूल हैं काफ़ी अच्छे इस समय खिले हुए, नीचे टैग भी लगा हुआ है। और इस फूलों में जो है मैंने कोई ख़ास केयर उसके बाद की नहीं थी, केवल जो है एक ही चीज़ मैंने इसमें अप्लाई किया था जब इसको रिपोर्ट किया था तो उस समय इसमें मैंने केवल वर्मी कंपोस्ट ही डाला था। वर्मी कंपोस्ट और नॉर्मल जो गार्डन सॉइल होता है थोड़ा सा वो लिया, थोड़ा सा रेता लिया था और इसी का ही मैंने इसमें अप्लाई किया। और बीच बीच में जो केले के छिलके का लिक्विड फर्टिलाइज़र है, सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र है, उसको मैंने इन पौधों में दिया, तो उसी में ही ये पौधे चलते रहे। एकदम से कभी भी छोटे पौधे को बड़े पॉट में नहीं लगाना चाहिए। ये जो पौधे मेरे पास आए थे दोस्तों पॉलीथीन में आए थे, लेकिन मैंने उनको ये पाँच इंच या छः इंच के जो पॉट हैं उसी में ही रिपोर्ट किया, क्योंकि ये जो है छोटे पौधे हैं, अभी एक डेढ़ फीट के पौधे हैं, तो ज़्यादा बड़े में रिपोर्ट करते हैं तो उसमें पौधे मरने का चांस रहता है, क्योंकि फिर पानी का बैलेंस बड़े पॉट में ठीक रखना बड़ा मुश्किल हो जाता है। और इसके अलावा छोटे पॉट में जब आप इसको रखती हैं तो इसके रूट बाउंडिंग जितनी ज़्यादा होती है, फ्लावरिंग भी उतनी ही ज़्यादा अच्छे से आती है। और गुड़हल में दोस्तों क्या-क्या दे सकती हैं उसके लिए मैं यहाँ पर कुछ चीज़ें आपके सामने रख रहा हूँ। अगर इनमें से कोई चीज़ आपके पास अवेलेबल है तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं, वरना जो केवल वर्मी कंपोस्ट है या जो मैंने आपको बताया केले के छिलके का लिक्विड फर्टिलाइज़र है, सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र है, ये सब तो यूज़ कर ही सकते हैं। लेकिन पोटाश की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो पोटाश में एक तो लाल पोटाश होता है, रासायनिक में आता है, तो उसको आप दे सकते हैं लेकिन बहुत थोड़ा। और अगर आप ऑर्गेनिक में यूज़ करना चाहें तो आपको जो है इस तरह से काले रंग का पोटाश जो है मिल जाएगा, तो इसको आप यूज़ अपने पौधों में कर सकते हैं। तो ज़्यादा नहीं देना, आपके छोटे पौधे हैं, आप इतना सा लगभग आधा चम्मच के लगभग लगभग जो है एक पौधे में आप डाल सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं नीम खली की, तो नीम खली आप ले सकते हैं, चाहे तो आप इस नीम खली को भी थोड़ा सा दे सकते हैं। और ये सब जो है आपको बहुत ज़्यादा नहीं, महीने में एक बार आप अप्लाई करेंगे तो काफ़ी है। तो इस तरीके से ये भी आप दे सकते हैं। और अगर आपके पास इस तरह का जो बोन मील है या लेदर मील है वो दे सकते हैं। ये जैसे लेदर मील है तो इसको आप दे सकते हैं। तो इसको भी थोड़ा-थोड़ा ही आपको देना, बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना, केवल आधे चम्मच ही आप यूज़ इसमें कर सकते हैं। तो यहाँ मैं कर रहा हूँ। इसके अलावा अगर आपके पास इस तरह की चीज़ें हैं, ये जैसे बोन मील लेदर मील का मिक्सचर है, इसमें पूरा जो है बोन मील लेदर मील है, तो इस तरह का खाद जो है गुलाबों के लिए भी काफ़ी अच्छा रहता है। अगर अवेलेबल है आपके पास तो दीजिए, वरना कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इन प्रोडक्ट्स को अमेज़न से मंगाए या दूसरे साइट से मंगाए, क्योंकि अगर आप ऑनलाइन मंगाते हैं तो हो सकता है ये प्रोडक्ट थोड़े से महंगे मिले, लेकिन अगर आपके आसपास ये प्रोडक्ट है तो फिर जो है ये 25-30 रुपए किलो में मिल जाएंगे। लेकिन अगर नहीं है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि इन्हीं चीज़ों का यूज़ आपको करना होगा, क्योंकि इससे पहले मैंने इन चीज़ों का यूज़ अपने इन पौधों में नहीं किया है। फ़र्स्ट टाइम मुझे ये कहीं पर मिल गया था तो वहाँ से मैंने ले लिया, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसके बगैर ये फूल नहीं हो सकते। आप नॉर्मल जो केयर करते हैं वही केयर करेंगे तब भी इसमें फूल आएंगे। एक चीज़ का आपको ख्याल रखना होगा कि गुड़हल में कीड़ों का अटैक बहुत जल्दी हो जाता है, ख़ास तौर से इस सीज़न में मिलीबग का। तो उसके लिए आप इसमें इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे टाइम टू टाइम करते रहें, कभी सप्ताह में एक बार तो कभी दस दिन में एक बार आप कर ही दें, जिससे कि किसी भी तरह के कोई कीड़े मकोड़ों का अटैक इस पर नहीं हो पाए। बाकी इसमें नॉर्मली तो कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन अगर बारिश का सीज़न है तो ऐसे में पौधे ज़्यादा गीले रहते हैं पॉट, तो आप फंगिसाइड का यूज़ कर सकते हैं। और नॉर्मली भी आप चाहे तो एक दो महीने में एक बार कोई भी जो फंगिसाइड है तो उसका यूज़ एक बार कर लीजिए, उसका स्प्रे कर दीजिए। या तो कभी कभार जो हल्दी का पानी है वो आप दे सकते हैं, या इसकी निराई गुड़ाई करके हल्दी वाली पानी जो है दे सकते हैं। और दोस्तों ये जो खाद जब भी आप दें तो खाद देने से पहले या खाद देने के बाद में थोड़ा सा निराई गुड़ाई ज़रूर कर दें, जिससे कि ये जो खाद है आपके मिट्टी में मिक्स हो जाए। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि इस गुड़हल के बारे में जो भी जानकारी मैंने दी है आपको अच्छी लगी होगी। और आप भी चाहें तो इस तरह के गुड़हल या जो नॉर्मल देसी वैरायटी के गुड़हल है वो आप अपने बगीचे में लगा सकते हैं। बाकी इस गुड़हल को मैंने जहाँ से मंगाया है उसका पूरा जो फ़ोन नंबर है वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा और एड्रेस भी दे दूँगा। तो जो भी कीमत वगैरह है उन्हीं से पूछ करके आप इस पौधे को मंगा सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए दीजिए विदा, नमस्कार।